नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। दोस्तों यहाँ पर हम लोग हमेशा की तरह हिंदी का फुल टेस्ट सॉल्व करेंगे, जहाँ पर आपके 50 प्रश्न होंगे। स्टार्ट करते हैं। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो जरूर लाइक करिएगा। चलिए क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, हिया का तत्सम शब्द क्या है? हिया का तत्सम शब्द क्या है? तो भाई हिया का तत्सम क्या होता है? हिया का होता है हृदय। क्या होता है? हृदय। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, हृदय। नेक्स्ट कर आपसे, अवसाद में कौन सा उपसर्ग है? तो भाई उपसर्ग कहाँ होता है? आपकी स्टार्टिंग में होता है। तो यहाँ पर अगर दो भागों में तोड़ेंगे तो एक अर्थ आपका साद निकलेगा, एक आपका निकलेगा औ, अर्थात यहाँ पर आपका जो उपसर्ग है वो आपका औ उपसर्ग है। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, दो धन कर किसकी संधि है? दो धन कर। तो देखो आपके संधि विच्छेद में हमने बताया था कि जो आपका आधा सा होता है वो आपका विसर्ग लगता है। इसका मतलब कि आपकी विसर्ग को हटाकर आधा सा लगा देंगे तो आपका बन जाएगा दुष्कर। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए सही हो जाएगा, जो कि आपका विसर्ग संधि है। नेक्स्ट कर आपसे, गगनचुंबी का समास विग्रह क्या है? गगनचुंबी अर्थात कह सकते हैं कि गगन को चूमने वाला, ठीक है, गगन को चूमने वाला। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, गगन को चूमने वाला। नेक्स्ट कर आपसे, जिसे लांघना बहुत कठिन हो का क्या अर्थ है? जिसे लांघना बहुत कठिन हो उसे क्या कहते हैं भाई? तो इसे हम लोग बोलते हैं दुर्लंघ्य। क्या बोलते हैं? दुर्लंघ्य बोलते हैं। ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि छोटे छोटे ताजमहल के रचयिता कौन है? छोटे छोटे ताजमहल के रचयिता कौन है? तो ये रचयिता है आपकी ऑप्शन राइट अगर आपने चुना है बी तो आपका बिल्कुल सही है, राजेंद्र यादव हैं आपके छोटे छोटे ताजमहल के रचयिता, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला है कि चिराग तले अंधेरा का क्या अर्थ है? चिराग तले अंधेरा, भाई इसका जो अर्थ आपका होता है वास्तविकता में होता है कि दूसरों को उपदेश उपदेश देने वाले व्यक्ति का स्वयं अच्छा आचरण नहीं होता है, अर्थात इसका ये अर्थ होता है। लेकिन यहाँ पर जो आपका है ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका चिराग से कम रोशनी होती है, ये आपका कह सकते हैं, लेकिन ऐसा कोई अर्थ आपका यहाँ पर नहीं है। तो इस प्रश्न का थोड़ा सस्पेंस में है, ठीक है। इसका जो आंसर आपका होता है होता है दूसरों को उपदेश देने वाले व्यक्ति का स्वयं अच्छा आचरण नहीं होता है, इस प्रकार से होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए। तो यहाँ पर आपका कौन सा अलंकार पूछा गया है? तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए। तो यहाँ पर आपका जो अलंकार है भाई वो आपका कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पर देखो आपके ता शब्द की आवृत्ति बार बार हो रही है और जहाँ पर आपके किसी भी वर्ण की आवृत्ति बार बार होती है तो वहाँ पर आपका होता है अनुप्रास अलंकार। क्या होता है? अनुप्रास अलंकार। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, बावन के तोले पाव रत्ती का क्या अर्थ है? देखो आज की जो ये क्वेश्चन आपके हैं, ठीक है, अनेक शब्द वाले, ये आपकी काफ़ी टफ हैं। बावन के तोले पाव रत्ती का अर्थ क्या हो जाएगा? तो इसका अर्थ आपका हो जाएगा बिल्कुल ठीक हिसाब। क्या? बिल्कुल ठीक हिसाब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि शेर के कान कतरना, शेर के कान कतरना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? तो शेर के कान कतरना मतलब होता है बहुत चालाक होना, ठीक है, बहुत चालाक होना, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे सुरीला का विलोम क्या होगा? सुरीला का विलोम, तो भाई सुरीला मतलब आपका कह सकते हैं मीठा गाता है, इसका मतलब हो जाएगा बेसुरा, जो मतलब कह सकते हैं ना फटाहा बाँस बोल देते हैं गाँव में, ठीक है, कैसे गा रहे हो, तो वही आपका होता है बेसुरा। तो सुरीला का विलोम हो जाएगा बेसुरा हो जाएगा, ठीक है, या कह सकते हैं कड़ा कह सकते हैं या जाली कह सकते हैं इसे बेसुरा को, ठीक है, डी नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सी पूर्वी हिंदी की बोली है? तो यहाँ पर लगभग जो बच्चे हमसे जुड़े हैं इस ट्रिक को पहचान गए हैं और हम कभी भी पूछते हैं तो वही जवाब देते हैं A B C B A B C D, मतलब A B C A B C trick, मतलब ए से अवधी, बी से बघेली और सी से आपकी छत्तीसगढ़ी। तो इसका मतलब आपकी यहाँ पर कौन सी पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आपकी बोली है? तो आपकी बघेली आती है आपकी पूर्वी हिंदी के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी भाषा की बोली है? तो पहाड़ी भाषा हमने बताया था कि मुख्य रूप से आपकी दो बोली होती हैं, लेकिन यहाँ पर अगर हम इसे तोड़ते हैं तो आपका पश्चिमी, इसके बाद आपकी कुमाऊनी और गढ़वाली हो जाती हैं, ठीक है। इस प्रकार से ये सभी आपकी बोली हैं आपकी पहाड़ी भाषा के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे दाजू कहानी किसकी रचना है? दाजू कहानी किसकी रचना है? तो भाई दाजू कहानी पिछली वीडियो में भी आपको देखने को मिला था, तो ये कहानी आपकी शेखर जोशी की, किसकी? शेखर जोशी, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे जूही की कली किस कवि की प्रथम रचना है? जूही की कली, तो जूही की कली जो आपकी है ये आपकी किस कवि की प्रथम रचना है? यह है आपके ऑप्शन राइट आपका ए निराला जी की है, याद रखिएगा। जूही की कली किस कवि की प्रथम रचना है? आपकी निराला जी की है, ठीक है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, सुमित्रा नंद, मतलब निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। नेक्स्ट कर आपसे ऋण जल धन जल किसका रिपोर्ताज है? तो भाई यहाँ पर ऋण जल धन जल जो आपका रिपोर्ताज है ये आप कह सकते हैं किसका है कि एक जो आपका कह सकते हैं रिपोर्ताज, ये कह सकते हैं इसे या एक यात्रा संस्मरण के रूप में जाना जाता है, ठीक है, यात्रा संस्मरण के रूप में। तो ये जो आपका है किसका, ये आपके फणीश्वरनाथ रेणु का है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कौन सी रचना रेणु की नहीं है? यहाँ से आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे, कौन सी रचना रेणु की नहीं है? तो भाई यहाँ पर कौन सी नहीं है, तो यहाँ पर देखो मैला आंचल इनकी तो है ही है, जो कि उन्नीस सौ चौवन में आपकी की गई थी, ठीक है, और आपकी परती परिकथा, ठीक है, ये भी आपकी कह सकती है एक उपन्यास है। और आपका दिया है पलटू बाबू रोड, ठीक है, पलटू बाबू रोड ये भी एक उपन्यास है, ठीक है। और कह सकते हैं जो आपकी देहाती दुनिया है ये आपकी कह सकते हैं रेणु जी की नहीं है, ये आपके शिव पूजन सहाय की, किसकी है? शिव पूजन सहाय की है। तो समझ में आ गया ना, इन तीन चार को रट लोगे तो हंड्रेड परसेंट आपको रेणु से संबंधित मिल जाते हैं। नेक्स्ट कर आपसे कौन सुमेलित है, यहाँ पर कौन सुमेलित है ये पूछा है। आपका दिया है निर्मल वर्मा, और निर्मल वर्मा की कृति दी गई है अंतिम अरण्य, जो कि बात सही है। दूसरा आपका है कमलेश्वर, और कमलेश्वर का दिया गया है ट्रेन टू पाकिस्तान। तो भाई ट्रेन टू पाकिस्तान आपकी कमलेश्वर की नहीं है, ये आपकी सुखवंत सिंह की, ठीक है, सुखवंत सिंह की। नागार्जुन का दिया है देहाती दुनिया, तो देहाती दुनिया भी आपने पढ़ा था कि देहाती दुनिया किसकी है, ये आपकी है शिव पूजन सहाय की, ठीक है। तितली तो आपको पता है कि जयशंकर प्रसाद का है, और साथ ये तीन गलत है, फर्स्ट आपका सही है। नेक्स्ट कर आपसे कौन सही सुमेलित नहीं है, कौन सही सुमेलित नहीं है, तो देखिए प्रेमचंद का दिया है आपका सदगति, सही है। रेणु का दिया आपका रसप्रिया, जो सही है। देखो एक होता है रसक प्रिया, रसक प्रिय का होता है आपका केशव, ठीक है, केशव दास, तो आपका उसका है, लेकिन ये रसप्रिया है आपका रेणु की सही है। अमरकांत का दिया जिंदगी और जोंक, ये भी आपका सही है। चौथा दिया आपका मोहन राकेश कोसी का घटवार, ये आपका गलत है। कोसी का घटवार आपका किसका है, ये आपका है शेखर का है, ठीक है, किसका आपका है, ये शेखर जोशी का है, ठीक है, तो इसमें रट लेना, ये शेखर जोशी का है। नेक्स्ट कर आपसे सा के उच्चारण में जिह्वा किस अंग का स्पर्श करती है, तो आप लोग देखते हैं कि जो आपका उस व्यंजन के अंतर्गत आपका सा आता है, इसका आपके कह सकते हैं जिह्वा के किस अंग द्वारा स्पर्श होता है, ये होता है आपके किससे, तो आपके ये तालु के अंतर्गत आता है। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे वा का उच्चारण स्थान है, वा का उच्चारण स्थान, तो वा का जो हम लोग उच्चारण स्थान करते हैं वो आपके दांत और ओष्ठ, ठीक है, अर्थात दंत वाले से और ओष्ठ वाले से, अर्थात आपका हो जाएगा दंतोष्ठ, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे वयोवृद्ध का संधि विच्छेद क्या होगा, वयोवृद्धि, तो वयोवृद्धि का संधि विच्छेद आपका क्या हो जाएगा, तो भाई यहाँ पर ओ की मात्रा हट जाएगी और आपका विसर्ग लग जाएगा, तो ये बन जाएगा वयावृद्धि, ठीक है, आपका सी नंबर आपको हो जाएगा जो कि आपकी विसर्ग संधि का है, ठीक है। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि संकल्प का संधि विच्छेद क्या होगा, संकल्प का संधि विच्छेद अर्थात यहाँ पर आपका हो जाएगा समधन कल्प, यहाँ पर जो बी नंबर है आपका बिल्कुल राइट है, समधन कल्प हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे भोधन अन, तो भोधन अन अर्थात यहाँ पर आपका ओ है और आपका छोटा है, कुल मिला के आपका जो बन जाएगा तो भोधन अन, अन अर्थात आपका हो जाएगा भवन, जो कि आपके अयादि संधि में होता है, ठीक है, तो आपका भवन हो जाएगा, जैसे कि पवन होता है वैसे आपका भवन। नेक्स्ट कर आपसे निम्न में से कौन सी वर्तनी शुद्ध है, कौन सी वर्तनी शुद्ध है, यहाँ पर आपके चार ऑप्शन इस प्रकार से दिए गए हैं और यहाँ पर आपको दिया गया है शारीरिक, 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 तो आपका जो पचहत्तर का ऑप्शन राइट है वो आपका कौन से भैया? तो देखो शारीरिक, यहाँ पर कह सकते हैं जो आपका देखना पड़ेगा सारी मतलब बड़ी री आपकी होगी, शारीरिक, जो आपका सी नंबर आपका है यहाँ पर आपका सही है शारीरिक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कर आपसे कि निम्न में से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है, किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? तो देखो यहाँ पर दिया है हासिल, तो भाई हासिल नहीं होता, तहसील होता है, ठीक है, तो ये तो आपका गलत है। कह रहा है तत्कालीन, तो तत्कालीन नहीं होता है, तात्कालीन होता है। क्या होता है? तात्कालीन, अर्थात यहाँ पर कह सकते हैं कि बड़ा, बड़ी ई की मात्रा होगा, ठीक है, तत्कालीन होता है इस प्रकार से। तो आपका यहाँ पर बड़ी ई की मात्रा होना चाहिए था। सार्वजनिक है, यहाँ पर आपका सार्वजनिक होना चाहिए, बड़ा सा होना चाहिए, तो इस प्रकार से तीन गलत हैं और हिंदुस्तान आपका यहाँ पर सही है, डी नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि राम बहुत तेज विद्यार्थी है, इस वाक्य में बहुत क्या है? तो बहुत शब्द जो आपका है वो आपका क्या है? तो ये आपका प्राविशेषण है। देखो यहाँ पर राम आपका संज्ञा काम करेगा, बहुत आपका प्राविशेषण और आपका तेज आपका है विशेषण, अर्थात ये विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्दों को प्राविशेषण कहते हैं। इस प्रकार से सी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे सुख दुख के मधुर मिलन से यह जीवन को परिपूर्ण, फिर घन में ओझल हो सस, फिर सस में ओझन हो घन। यहाँ पर आपसे अलंकार पूछा है, तो यहाँ पर आपका जो अलंकार है वो आपका कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर आपका हमने दृष्टांत की परिभाषा बताया था, तो ये आपका अलंकार है दृष्टांत, ठीक है, दृष्टांत। नेक्स्ट कर आपसे भेद खुलने के अर्थ को व्यक्त करने का मुहावरा है, भेद खुलना अर्थात कह रहे हैं आपसे कह सकते हैं कि कलाई खुलना, ठीक है, 79 का ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, कलाई खुलना। नेक्स्ट कर आपसे सूर्योदय हुआ और सड़कों पर चहल पहल सी, अर्थात यह आपका वाक्य कैसा है? तो सूर्योदय हुआ और यहाँ पर आपको ये देखना है पॉइंट, और हमने आपको बताया था कि जैसे अगर आपका कोई भी अन-, मतलब कह सकते हैं कि वाक्य है, अगर वो वाक्य में और शब्द मिल जाए, या आपका कह सकते हैं एवं मिल जाए, या आपका तथा मिल जाए, या मिल जाए, अथवा मिल जाए, इसलिए, अतः, फिर, ये आपके अगर शब्द मिलते हैं तो आपका ये संयुक्त वाक्य होता है, ठीक है, संयुक्त वाक्य, अर्थात ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सम उपसर्ग से बना है? सम उपसर्ग, तो देखो यहाँ पर आपका जो सी नंबर है, यहाँ पर आपका अंक बिंदी है, अर्थात ये आपका समधन कल्प अर्थात संकल्प हो जाएगा, सी नंबर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे नीलांबर किस समास का उदाहरण है? नीलांबर किस समास का उदाहरण, उदाहरण है? तो देखो नीलांबर हमने बताया था कि नीलांबर जो आपके होते हैं जैसे बलदाऊ, ठीक है, कृष्ण के जो आपके थे ना बलदाऊ अर्थात कह सकते हैं, तो वो आपके यहाँ पर बहुव्रीहि समास, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे जिस पर कोई अंकुश नहीं हो, जिस पर कोई अंकुश ना हो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं निरंकुश। क्या बोलते हैं? निरंकुश। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? कौन सा शब्द शुद्ध है? तो यहाँ पर दिया है मृत्युंजय, और मृत्युंजय जो आपका सही होगा कौन सा?
तो जो आपका ये है, काफ़ी बच्चे इस प्रश्न को गलत कर सकते हैं। मृत्युंजय, जो आपका ऑप्शन है बी, ये बिल्कुल आपका सही है। देखो इसमें आपका ना जुड़ा हुआ है, ठीक है, इस प्रकार से ये गलत है, बी नंबर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, मितभाषी शब्द का विपरीत शब्द क्या है? मितभाषी मतलब कह सकते हैं कम बोलने वाला। मितभाषी मतलब होता है कम बोलने वाला, तो इसका मतलब होता है अधिक बोलने वाला, और अधिक बोलने वाले को बोलते हैं हम लोग वाचाल। क्या बोलते हैं? वाचाल, ठीक है, तो आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा गुणवाचक विशेषण नहीं है? गुणवाचक विशेषण नहीं है तो सीधा भला सीधा, सॉरी अच्छा भला सीधा, ये तो है, लेकिन 50 आपका कह सकते हैं ये गुण के अंतर्गत आपका नहीं है, ये आपके संख्यावाची में आता है, तो इसका आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, बादल का पर्यायवाची नहीं है। बादल का पर्यायवाची नहीं है, तो भाई बादल के पर्यायवाची तो आप सबको पता है कि नीरद, जलद और आपका जीमूत, लेकिन इला जो आपका है ये बादल का पर्यायवाची नहीं है, ये आपका किसका है? ये आपके धरती का पर्यायवाची है। किसका है? धरती का पर्यायवाची है आपका इला, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे, निम्न में से कौन सा ऊष्म व्यंजन नहीं है? तो ऊष्म व्यंजन आपका नहीं है तो कौन? तो आपको पता है कि ऊष्म व्यंजन आपके होते हैं चार, ठीक है, तो आपका सा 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 और एक आपका हा, तो यहाँ पर आपका जो रा है, रा आपका ऊष्म व्यंजन में नहीं आता है, ठीक है, डी नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग बहुवचन में होता है? तो भाई बहुवचन का प्रयोग देखिए, लड़का का तो लड़के हो सकता है, है ना, पुस्तकें भी हो सकता है, घोड़े भी हो सकते हैं, लेकिन साधुए, साधु ऐसा ना होता, तो इसका हमको लोग कह सकते हैं इसका बहुवचन आपका नहीं होगा, साधु होगा, ठीक है, तो सी आपका सी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, मोहन स्कूल जा रहा है, इस वाक्य में मोहन क्या है? तो देखो यहाँ पर मोहन की बात कह रहा है, तो मोहन कह सकते हैं, देखो जात तो नहीं होती किसी की, पर्सनल किसी की बात की जा रही है, अर्थात ये आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा है, ठीक है, तो मोहन आपका क्या है यहाँ पर, आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कर आपसे, खेती किस शब्द का तद्भव रूपांतरण है? खेती, तो भाई खेती किसका हो जाएगा? तो खेती का मतलब आपका कह सकते हैं ये आपका हो जाएगा कृषि का हो जाएगा, ठीक है। तद्भव की बात किया है ना, अगर खेत का अगर बोलता कि तत्सम, तो खेत का तत्सम आपका क्षेत्र हो जाता है, ठीक है, तो इसका जो आपका तद्भव आपका कृषि हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन अविकारी गुणवाचक संज्ञा नहीं है? अविकारी गुणवाचक संज्ञा नहीं है, तो देखो यहाँ पर भाई गुणवाचक आपके यहाँ पर सुंदर है, आपका तेज है, ठीक है। देखो यहाँ पर लाल दिया है और आपका काला दिया है, इस प्रकार से दो ऑप्शन आपके मिल रहे हैं, तो इसका मतलब आपका कह सकते हैं कि ये भी आपका प्रश्न कहीं ना कहीं आपका एरर दिया है, ठीक है, तो इसको भी आप छोड़ सकते हैं। यहाँ पर आपके दो चीज़ एक साथ दे दी गई है, इस प्रकार से यहाँ पर नहीं देखेंगे। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन से शब्द में यण संधि है? यण संधि, तो यहाँ पर पावक तो आपका आयादी है, सूर्योदय तथा हो, यहाँ पर दिया पित्रादेश, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा बी पित्रादेश, पितृधन आदेश। ऋषि के साथ अगर कोई अन्य स्वर मिलता है तो आपका यहाँ पर कह सकते हैं बड़ा पित्रादेश, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे, सीता पानी पीती है, इस वाक्य में वाच्य का कौन सा रूप प्रयुक्त है? सीता पानी पीती है तो भाई क्या पीती है? पानी। और पानी यहाँ पर क्या है? आपका कर्म है। इस प्रकार से यहाँ पर हो जाएगा सी, आपका कर्म वाच्य है। ठीक है, सीता पानी में आपका जो वाच्य है तो आपका कर्मवाच्य हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, हिंदी रचनाकार ने हिंदी भाषा को हिंदवी कहा। हमने आपको बताया था कि हिंदवी शब्द सर्वप्रथम जो कहा था वो आपके किसने कहा था? तो भैया ये कहा था आपके अमीर खुसरो ने। किसने? अमीर खुसरो ने कहा था आपका हिंदवी। ठीक है, नेक्स्ट कर आपसे, साकार का विपरीत शब्द क्या है? साकार का विपरीत क्या है? तो इसका जवाब आपको देना है, साकार का विपरीत क्या होता है, हमने आपको बहुत बार बताया भी है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट आपसे कह रहा है क्षणिक का विपरीत शब्द क्या है? क्षणिक, तो देखो क्षणिक का मतलब कह सकते हैं कि कुछ क्षण के लिए, इसका मतलब है कि सदा रहने वाला होता है शाश्वत, तो इसका विपरीत हो जाएगा शाश्वत। क्षणिक का मतलब कुछ समय के लिए, शाश्वत मतलब होता है सदा रहने वाला। ठीक है, नेक्स्ट कर आपसे, द्रुत गमन करने वाला के लिए एक शब्द बताइए। द्रुत गमन करने वाला, और द्रुत गमन करने वाला होता है द्रुतगामी। क्या बोलते हैं उसे? द्रुतगामी बोलते हैं। नेक्स्ट कर आपसे, गांठ में बांधना मुहावरे का सही अर्थ बताइए। गांठ में बांधना, और गांठ में बांधना मतलब होता है आपका खूब याद करना। क्या होता है? खूब याद करना। जैसे कि छोटे बच्चे होते हैं और अगर उनकी मम्मी कहीं चली जाती है तो ऐसे स्थिति में वो ऊब जाते हैं, तो वही बोलते हैं कि बस हल्ला मारते रहते हैं मम्मी मम्मी, वही आपका दिया यहाँ पर खूब याद करना। ठीक है, नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर जो कि लास्ट क्वेश्चन है, महादेवी वर्मा के काव्य में क्या प्रधान है? तो महादेवी वर्मा के काव्य में जो प्रधानता है वो आपकी रहस्यवादी श्रृंगार की है। ठीक है, रहस्यवादी श्रृंगार की है।